देश के सभी देश्वासियों को ईद की बहुत-बहुत मुबारकबाद और मुबारकबाद के साथ एक अपील भी करना चाहता हूं देश्वासियों से कि देश में अमनों अमान का महल बनाये रखें और जो हमारे नौन-मुसलिम भाई हैं वो भी ऐसे लोगों को आज बिलकु महल दुख की बात है और साथ ही मैं यह भी कहना चाहता हूं कि हमने भी 700 साल हुकुमत किया मगर इस तरह का माहुल कभी नहीं रहे पिछले तीन साल में जो माहुल देश में बनाया गया है और एक सोची समझी शाजिश के तहत है और मैं तमाम भाईयों कुसे अपील करना चा पाइवी लोग बाहर सफर करते हैं आपके बेटे भाई के साथ भी हो सकता है तो आप इसको इसको इतनी मतलब इससे ऐसा ना ले कि किसी गैर का मसला है सब एक समाम इंसानियत का मसला है और मैं दम से खुले अलफाद में कहना चाहता हूं अगर उनम में दम हैं तो खुल के व्यॐत वह कंछा आपको कि इस तरह से बच्चों को कहीं बाते हैं अकेले में और कर लेतें को तेने का यहां लई तो देश तशिल कर लेता में हो़का करना थे मुसलमान बी उस तरीके का माहुल पर उतर जा है मगर यह बहुत दुर्भात के बात है कि सरकार की खामोशी ने उनको इतनी हिम्मत उनकी बढ़ गई है कि पिछल पर एक दिन की बात नहीं है यह पूना में इस तरह थे मौसिन का कतल किया गया था उसके प्राइल था और उन्होंने जब देखा कि मौसिन के कतल के जश्टिस उ उसके बाद तरह उनकी हिम्मत बढ़ गई है उनको लोग प्रुसान दे रहे हैं उनको लोग सतकार करते हैं जेलों मेहें जानको फिर्फ को हार पैना रहे हैं जुनको इस तरह के कतल कर Greek इतरह कि मुसलमान को शुट कहना चाहता हूं कि मुझे ऐसा कभी-गी लगता है कि हमा तारीफ में लिखा जाता था कि वो बहादूर थे उन्होंने बहादूरी से हर वक्त का मकावला किया और हम अमरे बारे में इस तरह लिखा जाएगा कि हम एकदब बुजदिर थे और हुकमुरानों के तलवे चाटने वाले थे मैं तमाम मुसल्मानों से भी अपील करता हूँ तमाम देश की जन्दा से अफिल करता हूँ कि इस तरह तलवे इस तरह से भक्ति ना करें और इस तलवे ना चाटे कातिल कातिल होता है चाहे वो किसी भी इंसान का कत्क करने वाला हो तो इस पर जरूद ध्यान दें और मुसल्मान और हिंदू भाई यह अप्वों का अपोस